Hello friends, I am Pratibha and again welcome to teaching channel. आज का जो हमारा वीडियो होने वाला है वो b.Ed फर्स्ट सेमेस्टर के से रिलेटेड है, पेपर थर्ड जो कि हमारा पाठ्यक्रम में भाषा से रिलेटेड ये टॉपिक है। ये जो टॉपिक है यह है functions of language teacher, ठीक है, मतलब जो भाषा शिक्षक है उसके कार्य क्या होते हैं, ठीक है, या जो भाषा शिक्षक है वो कौन कौन से कार्यों को करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा आज का वीडियो है वो यही होने वाला है। वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक श्योर आप इसे जरूर सब्सक्राइब कर दें और पास ही पड़े बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे जब जब भी हम वीडियो डालें आपके पास नोटिफिकेशन ईजिली और सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो कहीं ना कहीं आपको पसंद आता है, आपके लिए हेल्पफुल रहता है तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे जरूर शेयर करें। बात करेंगे हम भाषा शिक्षक के कार्यों की, तो यहाँ पे हम डायरेक्ट स्टार्ट करते हैं। हमने इन्हें पॉइंट वाइज रखा है, ठीक है। आप इनके आगे जो है एक्स्ट्रा इनको हेडिंग बनाकर भी आप लिख सकते हैं अगर आपका एग्जाम में इसके लॉन्ग आंसर में ये क्वेश्चन आता है तो, ठीक है। फर्स्ट है इसमें पढ़ाने से पहले पाठ्य विषय को पूरी तरीके से तैयार करना, ठीक है। ये एक language teacher या भाषा शिक्षक का कार्य होता है। बेसिकली ये जो पॉइंट्स है अन्य टीचर्स पे भी लागू होते हैं, अन्य सब्जेक्ट टीचर्स पे भी लागू होते हैं, बट यहाँ पे जो हम बात कर रहे हैं वो language teacher की कर रहे हैं, तो इसीलिए हम भाषा शिक्षक की बात करेंगे, ठीक है, हिंदी से रिलेटेड बात करेंगे। तो फर्स्ट है यहाँ पे पढ़ाने से पहले पाठ्य विषय को पूरी तरीके से तैयार कर लेना चाहिए। मतलब जो भी आपके language teacher हैं उनको पढ़ाने से पहले, किसी भी टॉपिक को पढ़ाने से पहले हर एक टीचर जो है पहले खुद भी प्रैक्टिस करता है, ठीक है। कई बार क्या होता है जो लोग एक्सपीरियंस हो जाते हैं वो पाँच छः साल दस साल, उन लोगों को बाद में ये चीज़ देखने की आवश्यकता नहीं पड़ती, बट फिर भी कुछ अगर नए अपडेट आए हैं तो वो भी चीज़ जो है टीचर को ध्यान में रखने होते हैं। तो इसलिए कुछ भी चीज़ पढ़ाने से पहले पाठ्य विषय को पूरी तरीके से तैयार कर लेना चाहिए, क्या टॉपिक पढ़ाना है, किस तरीके से पढ़ाना है। सेकंड है कक्षा में पाठ को सुचारू रूप से पढ़ाना, ठीक है, मतलब जो लेसन पढ़ाया जा रहा है उसको अच्छी तरीके से पढ़ाया जाए बच्चों को प्रॉपर वे में, ताकि उसी से जो है छात्र को कुछ ना कुछ नॉलेज वो ले सके। थर्ड है छात्रों में हिंदी के प्रति प्रेम उत्पन्न करना, उनका उत्साह बढ़ाना और उन्हें प्रेरित करना। मतलब language teacher की यहाँ पे बात हो रही है तो इसीलिए हिंदी के प्रति छात्रों में प्रेम उत्पन्न करना, ठीक है, ताकि वो उस लैंग्वेज को सीखने के इच्छुक हो सकें और तभी वो आगे जाके उसे प्रॉपर वे में सीख पाएंगे, ठीक है। तो हिंदी के प्रति बच्चों में या छात्रों में प्रेम की भावना उत्पन्न करना, उन्हें उन, उनका उत्साह बढ़ाना, बेसिकली ये भी एक भाषा शिक्षक का गुण है।
फोर्थ है, छात्रों के सामने अच्छी हिंदी का आदर्श उपस्थित करना, चाहे वह लिखित रूप में हो या फिर मौखिक रूप में, ठीक है। ये भी बहुत ज़रूरी पॉइंट है एक टीचर के लिए कि मतलब अगर वो अच्छी हिंदी लिखेंगे तो काफ़ी सारे बच्चे जो है उनसे कुछ सीखेंगे, ठीक है। अगर बहुत ही प्रॉपर वे में एक अच्छी तरीके से हिंदी को बोलेंगे मौखिक रूप में तो भी जो है बच्चे उनसे एक आदर्श लेंगे और उतनी ही अच्छी को जो लैंग्वेज को बोलने का वो प्रयास करेंगे। तो यहाँ पे क्या है कि शिक्षक को लिखित रूप में हो या फिर मौखिक रूप में हो, अपना आदर्श प्रस्तुत करना चाहिए, हिंदी को बढ़ाना चाहिए, हिंदी को आगे बढ़ाने के लिए अच्छी तरीके से हिंदी को बोलना चाहिए, अच्छी तरीके से उसे लिखना चाहिए, तो जिससे बच्चों के अंदर भी इस चीज़ को सीखने का आदर्श उत्पन्न हो सके। फिफ्थ है दृश्य श्रव्य उपकरणों का सदुपयोग करना। मतलब जो भी चीज़ें हैं जो देख देख, देखने वाली चीज़ें होती हैं या फिर जो सुनने वाली चीज़ें होती हैं, श्रव्य उपकरण जो हैं, इनका सदुपयोग करना, इनका यूज़ करते हुए भी हिंदी को या फिर अपनी भाषा जो अपना जो सब्जेक्ट है उसे आगे बढ़ाने की कोशिश करना, बच्चों का मन लगे जिससे उसमें। सिक्स्थ है छात्रों के लेख व संरचनाओं का संशोधन करना। मतलब छात्र जो भी लिखते हैं या फिर जो भी वो रचना कर रहे हैं उसको ठीक करना, ये भी एक प्रमुख दायित्व है शिक्षक का, भाषा शिक्षक का, ठीक है। सेवंथ है प्रत्येक छात्र पर ध्यान और उनकी कठिनाइयों को दूर करना, ठीक है। मतलब ये एक भाषा शिक्षक का कार्य है कि प्रत्येक छात्र पर ध्यान दिया जाए और उसकी जो भी कठिनाइयाँ हो रही हैं हिंदी से रिलेटेड या फिर जिस भी लैंग्वेज से रिलेटेड, तो उसे दूर करना भी एक कार्य है language teacher का। छात्रों के लिए वाद विवाद, भाषण, बाल सभा आदि क्रियाओं का आयोजन कराया जाए, जिससे क्या है उनके अंदर एक इस चीज को लेके पार्टिसिपेट वो करेंगे इसमें, ठीक है, चाहे वाद विवाद कंपटीशन है, भाषण है, बाल सभा है, इन सभी चीजों में जब वो पार्टिसिपेट करेंगे तो उनको एक कॉन्फिडेंस आएगा अपने अंदर, ठीक है, और वो हिंदी को और भी अच्छी तरीके से समझ पाएंगे। नाइन्थ पॉइंट यहाँ पे है समय समय पर छात्रों की उपलब्धि की जांच जांच करना और मूल्यांकन करना, ठीक है। मतलब जो भी जैसे एग्जाम ले लिए जाते हैं, ठीक है, कि मतलब कितना नॉलेज बच्चों ने गेन कर लिया है और उनका मूल्यांकन करना कि किसने कितना नॉलेज गेन किया है, किसको अभी और ज़्यादा सीखने की आवश्यकता है, तो ये चीज़ भी एक language teacher का गुण है कि उन्हें।